प्रीवियस लेक्चर के अंदर tautomerism की डेफिनेशन, एग्जांपल्स के ज़रिए से एक्सप्लेनेशन और रिक्वायरमेंट्स या फिर जिसको हम कंडीशंस भी कह सकते हैं कि tautomerism का फिनोमिना शो करने के लिए कौन-कौन सी कंडीशन का होना ज़रूरी है, इन सब चीज़ों को हम डिस्कस कर चुके हैं। आज के इस लेक्चर में जो चीज़ हमने डिस्कस करनी है वो है tautomerism की टाइप्स। सिंपल सी बात याद रखिएगा, हमारे पास tautomerism एक ऐसी किस्म है आइसोमेरिज्म की जिसमें प्रोटॉन एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र होता है एक ही मॉलिक्यूल में। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, एक ही मॉलिक्यूल में प्रोटॉन एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो। तो इस टाइप को या इस तरह के आइसोमेरिज्म को हम नाम दे रहे होते हैं tautomerism का। आज जो चीज़ हमने क्योंकि डिस्कस करनी है ये है टाइप्स। तो टाइप्स में जो सबसे पहले टाइप हमारे पास आ जाती है वो है keto enol tautomerism. कम से कम पाँच या छः टाइप्स हैं, सबकी डेफिनेशन, एग्जाम्पल, उनको समझेंगे कि इस टाइप का मतलब क्या है। सबसे पहली बात कि हमारे पास keto enol tautomerism है, इसकी डेफिनेशन है type of isomerism arise due to conversion. यह हमारे पास आइसोमेरिज्म की ऐसी टाइप है जो कि कन्वर्जन या तब्दीली की वजह से बनती है। किस चीज़ के? Keto form into enol form. आपकी कीटो फॉर्म इनोल फॉर्म में तब्दील हो जाती है जब आप थोड़ी सी मिकदार में एसिड या बेस को एज अ कैटलिस्ट के तौर पे इस्तेमाल करें। अब इसका ना मतलब समझिएगा कि मतलब क्या है। देखो वर्ड कीटो और इनोल लिखा हुआ है, कीटो एंड इनोल। कीटो से मुराद कीटोन है, बस ये बात आपने याद रखी। कीटो से मुराद क्या है हमारे पास? कीटोन और इनोल दो अल्फाज के मिलने से बना हुआ, E N and O L. E N याद रखिएगा डबल बॉन्ड की प्रेजेंस के लिए हम इस्तेमाल करते हैं ऑर्गेनिक chemistry में, और ओ एल इस्तेमाल करते हैं अल्कोहलिक ग्रुप की प्रेजेंस के लिए। अगर आप अल्कोहलिक ग्रुप को नोमेनक्लेचर देना चाहते हैं then we will use O L in the last, सही, जिसको हम रूट नेम कहते हैं, रूट नेम के तौर पे हम ओ एल का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। बस ये बात आपने सिंपल सी याद रखनी है। तो स्टार्ट करते हैं इसकी एग्जाम्पल। एग्जाम्पल सबसे पहले हमारे पास ये एक कीटो फॉर्म है, यानी कीटोन है, C H three C double bond O C H three. ये हमारे पास एक एग्जाम्पल आ गई है। अब ये वाली चीज़ आपकी कन्वर्ट हो जाती है इनोल फॉर्म में। देखो ये हमारे पास कीटोन है, यहाँ से एक प्रोटॉन निकलता है, यहाँ पे जाके ट्रांसफर हो जाता है और ये हमारे पास बन जाएगी सी एच थ्री सी, यहाँ पे ओ एच लगा दो और यहाँ पे हमारे पास डबल बॉन्ड सी एच टू। देख लो दोनों का मोलिकुलर फार्मूला सेम है लेकिन स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट हो गया। यहाँ पे क्या हुआ, प्रोटॉन एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफर हुआ है, यहाँ सी एच थ्री से एक हाइड्रोजन निकला है, ये ऑक्सीजन के पास चला गया है और इस फॉर्म का हम इनोल फॉर्म कहते हैं और इस फॉर्म का हम कीटो फॉर्म कहते हैं, सही है। और देखें यहाँ पे इनोल क्यों कहा है, मैंने कहा था इनोल का मतलब होता है डबल बॉन्ड, ओ एल का मतलब होता है अल्कोहलिक ग्रुप प्रेजेंट होगा। इस कंपाउंड के अंदर अगर गौर करोगे तो आपको डबल बॉन्ड मिलेगा and then alcoholic group is also present. यहाँ पे डबल बॉन्ड भी मौजूद है, अल्कोहलिक ग्रुप भी मौजूद है, that's why it is known as enol. एक और एग्जांपल लिख लेते हैं, एग्जांपल बनाने की कोई बात नहीं है, आप इसके पीछे एक और सी एच थ्री लगा दो, सही है, आपकी नेक्स्ट एग्जांपल बन जाएगी C H three C H C double bond O, यहाँ पे टू सी एच थ्री। अब ये भी हमारे पास कीटोन है, ये जब इनोल में चेंज होगा तो हमारे पास क्या बन जाएगा, C H three C H two C यहाँ पे ओ एच बन जाएगा, क्योंकि यहाँ से एक प्रोटॉन आपका ट्रांसफ़र हो गया है यहाँ पे। सही है, ये हमारे पास इनोल फॉर्म बन गई है। अब इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट चीज़ आ जाती है वो है प्रोटोट्रॉपी। नेक्स्ट टाइप है, नेक्स्ट टाइप की हेडिंग दे दो, प्रोटोट्रॉपी। अब सबसे पहले इसकी हम डेफिनेशन कर लेते हैं। सिंपल सी डेफिनेशन है, the type of tautomerism arise, the type of tautomerism, ये असल में tautomerism की टाइप है, अराइज जो क्या बन रही होती है, arise due to only transfer of proton within a molecule, due to only transfer of proton, ये प्रोटॉन के ट्रांसफर की वजह से बन रही होती है विद इन अ मॉलिक्यूल, एक ही मॉलिक्यूल के अंदर, within a molecule such as, such as amino acid, amino acid, इस तरह की टाइप को हम नाम दे रहे होते is called, is called prototropy. सही है, हमारे पास डेफिनेशन है कि हमारे पास ऐसी किस्म है जिसमें एक ही मॉलिक्यूल के अंदर प्रोटॉन एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होगा, जैसे कि हमारे पास मॉलिक्यूल की एग्जांपल है अमाइनो एसिड। सही है, तो एग्जांपल हम यहाँ पे लिख लेते हैं, ये हमने बेसिकली डिस्कस पहले भी कर चुके हैं जब हमने डिस्कस किया था ओ ओ एच सिंपल ईयर tautomerism का फिनोमेना डिस्कस किया, वहाँ पे ये एग्जांपल हम डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पे एक दफ़ा फिर लिख लेते हैं, ये हमारे पास अमाइनो एसिड है। अमाइनो एसिड एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें कार्बन एटम के साथ अल्काइल ग्रुप, अमाइनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक ग्रुप, तीन ग्रुप मौजूद होते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, ये जब tautomerism का फिनोमेना शो करता है, यहाँ से प्रोटॉन यहाँ पे ट्रांसफर हो जाता है, और जिसके नतीजे हमारे पास ये वाली कोई नई चीज़ बन जाती है, सी ओ ओ नेगेटिव बन जाएगा, और यहाँ पे एन एच थ्री पॉजिटिव, और यहाँ पे चार्ज आ जाएगा इसके ऊपर नेगेटिव। लीजिए था ये हमारे पास प्रोटोटाइप। अब इसके बाद नेक्स्ट जो टाइप आ जाती है वो है annular tautomerism. Annular, next heading दे दो, annular tautomerism, tautomerism. सबसे पहले definition, the type of isomerism where a proton can occupy two और more position of a heterocyclic system. चलिए देखते हैं क्या, अ, क्या मतलब है द टाइप ऑफ आइसोमरिज्म। एक मिनट, पसीने की वजह से ना थोड़ा सा काम थोड़ा ख़राब हो रहा है, सो एक मिनट सिर्फ। The type of isomerism, the type of tautomerism कर लो, tautomerism, ये tautomerism की टाइप है अराइज, जो कि बन रही होती है arise due to shifting of proton, ये शिफ्टिंग ऑफ प्रोटॉन की वजह से बन रही होती है in a heterocyclic system, heterocyclic system, heterocyclic system में due to the transfer of proton की वजह से ये टाइप बन रही होती है। यहाँ पे एग्जांपल देखिएगा, हमारे पास एग्जांपल बिल्कुल सिंपल सी है, इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। हेट्रोसाइक्लिक हमने इसको क्यों कहा है। यहाँ पे मेरे पास जो एग्जांपल हमने डिस्कस करनी है ये कुछ इस तरह की एग्जांपल है। यहाँ पे एक नाइट्रोजन लगा हुआ है, सही है, और यहाँ पे हमारे पास डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है, और यहाँ पे एक डबल बॉन्ड मौजूद है और एक डबल बॉन्ड आपका यहाँ पे मौजूद है। यह है हेट्रोसाइक्लिक एनुलर सिस्टम, सही है। अब देखो इसको हेट्रोसाइक्लिक क्यों कहा गया है, हमने एक चीज़ पढ़ी हुई है बेसिक लेवल पे ही, ऑर्गेनिक कंपाउंड क्लासिफिकेशन जब करते हैं, कहते हैं बेंजीन रिंग के अंदर अगर कार्बन एटम के अलावा कोई भी एटम मौजूद हो तो उसको हम नाम देंगे हेट्रोसाइक्लिक का, उसको हम हेट्रोसाइक्लिक का नाम दे रहे होते हैं। सो यहाँ पे नाइट्रोजन एटम मौजूद है बेंजीन रिंग के अंदर, that's why it is known as a heterocyclic. अब होता यह है कि इसी कंपाउंड के अंदर एक जगह से प्रोटॉन दूसरी जगह पर ट्रांसफर हो जाता है, यहाँ पे एक, क्योंकि वैलेंसी आपने बराबर करनी होती है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन भी आएगा। अब हाइड्रोजन यहाँ से यहाँ पे ट्रांसफर होता है, जिसके अंदर जब हमारे पास कुछ नई स्ट्रक्चर इस तरह की बन जाती है, ज़रा गौर कीजिएगा इसके ऊपर, नई स्ट्रक्चर हमारे पास कुछ इस तरह की बनेगी, जिसके अंदर हमारे पास यहाँ पे भी एक बॉन्ड, डबल बॉन्ड, यानी ये वाला बॉन्ड तो यहाँ पे मौजूद होगा, एक बॉन्ड यहाँ पे, सो ये यहाँ पे। अब यहाँ जब हाइड्रोजन यहाँ पे ट्रांसफर होता है तो यहाँ पे ओ एच बन जाएगा, यहाँ पे नाइट्रोजन आपका वैसे का वैसा ही अंदर रहेगा, और यहाँ पे एक डबल बॉन्ड और बन जाएगा। लीजिए था जी हमारे पास क्या है जी, एनुलर tautomerism, जिसमें हमारे पास हेट्रोसाइक्लिक सिस्टम के अंदर ही प्रोटॉन एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो जाता है। ये बात आपने सिंपल सी याद रखनी है। लीजिए ये थी हमारे पास तीसरी टाइप है। इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट फोर टाइप है उसको हम डिस्कस करने लगे हैं, रिंग चेन tautomerism. हेडिंग दे दो, ring chain tautomerism, ring chain tautomerism, tautomerism. सबसे पहले हमारे पास इसकी डेफिनेशन है। सिंपल सी अगर डेफिनेशन की बात करूं, कहते हैं हमारे पास प्रोटॉन ट्रांसफ़र होने की वजह से एक स्ट्रेट चेन कंपाउंड चेंज हो जाता है रिंग चेन में। किसमें चेंज हो जाता है? रिंग चेन में। बस सिंपल सी ये इसकी डेफिनेशन है। चलो ये लिख लेते हैं ताकि हमारे पास काम थोड़ा सा प्रॉपर हो जाए। The type of isomerism arise, starting तकरीबन तकरीबन सबकी सेम है। द टाइप ऑफ आइसोमरिज्म, ये आइसोमरिज्म की टाइप है अराइज, जो कि बन रही होती है arise when shifting of proton from open chain, when shifting, जब शिफ्टिंग हो रही होती है, किस चीज़ की शिफ्टिंग हो रही है? शिफ्टिंग ऑफ प्रोटॉन, प्रोटॉन की शिफ्टिंग हो रही होती है from open chain converting, from open chain, open chain में प्रोटॉन की शिफ्टिंग होती है and converting into, and converting, और ये बदल जाती है into close chain, closed chain, या फिर रिंग में कह लो, या फिर इसकी जगह पे आप वर्ड रिंग भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसको हम नाम दे रहे होते हैं is called, is called ring chain tautomerism. अब जो सिंपल से इसकी एग्जांपल है ना, मैं एग्जांपल से वर्डिंग में लिखूंगा, ये आपने बेसिक लेवल पे बायो के अंदर की होती है, chemistry के अंदर भी की होती है। एक बात सुनी होगी, जो हमारे पास डी ग्लूकोज एक स्ट्रेट चेन में होती है, इसी को उठा के जैसे आप पानी के अंदर डालते हैं, डालते हो तो प्रोटॉन के ट्रांसफॉर्मेशन की वजह से यही चीज़ रिंग चेन में, यानी कि रिंग में चेंज हो जाती है, साइक्लिक कंपाउंड में चेंज हो जाती है। सही है, यही हमारे पास एग्जाम्पल है conversion of, conversion of D glucose into cyclic D glucose, D, D glucose into cyclic D glucose, cyclic D glucose. सही है, ग्लूकोज का साइक्लिक डी ग्लूकोज में तब्दील हो जाना। ग्लूकोज हमारे पास कुछ इस तरह का होता है स्ट्रक्चर, 1 2 3 4 5 6। सही, यहाँ पे हाइड्रोजन और हाइड्रोक्साइड वगैरह लगे होते हैं। जैसे ही यहाँ पे कन्वर्जन होती है, तो यहाँ पे ऑक्सीजन 1 2 3 4 5, इस तरह ये हमारे पास रिंग चेन बन जाती है। ये था जी हमारे पास कन्वर्जन स्ट्रेट चेन का इनटू रिंग चेन। इस तरह के हमारे पास ये जो, अ, प्रोसेस हो रहा था ये due to shifting of proton की वजह से हो रहा होता है। अब इसके बाद हमारे पास जो लास्ट वाली, ए, टाइप की बात करते हैं वह है जी non carbonyl tautomerism. Non carbonyl, non carbonyl tautomerism, tautomerism. अब ये कौन सी टाइप है? कहते हैं ऐसी टाइप जिसके अंदर आपका कार्बोनाइल कंपाउंड इंक्लूड ना हो, तो इसको नॉन कार्बोनाइल tautomerism कहते हैं। If carbonyl compound is not included, if carbonyl compound, अगर कार्बोनाइल कंपाउंड ना मौजूद हो, is not, is not included, included, it is known as, it is known as non carbonyl tautomerism. यानी कि अगर आप सिंपल और तरीके से डेफिनेशन करना चाहते हो तो इस तरीके से भी कर सकते हैं, the type of isomerism which arise due to the shifting of proton in non carbonyl compound. यानी इसी तरीके से स्टार्ट लेके the type of isomerism which arise due to shifting of proton in non carbonyl compound is called non carbonyl tautomerism. चलो जी इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। एग्जांपल बिल्कुल सिंपल सी है। एग्जांपल में क्या करना है आपने, C H three, C H three single bond C H double bond N H, ये हमारे पास इसमें इमाइन है, I M I N E, imine. और यहाँ पे अब प्रोटॉन ट्रांसफॉर्मेशन कहाँ से कहाँ पे होती है ये चीज़ चेक करने वाली, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे होता यह है कि प्रोटॉन यहाँ से यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाता है, कहाँ से, यहाँ से यहाँ पे। और जब यहाँ से यहाँ पे प्रोटॉन ट्रांसफ़र होगा, यहाँ से कम हो जाएगा, यहाँ पे सी एच टू रह जाएगा, बाकी क्या आएगा सी एच आगे जी एन एच टू, और यहाँ पे बन जाएगा डबल बॉन्ड। लीजिए हमारे पास प्रोटॉन ट्रांसफॉर्मेशन हुई है। प्रोटॉन ट्रांसफॉर्मेशन होने की वजह से हमारे पास दो आइसोमर बन गए, इसको हम tautomerism का नाम दे रहे होते हैं। ये तो जी हमारे पास एक दो तीन चार पाँच, पाँच टाइप्स हैं, सही है, tautomerism की। इसके अलावा और भी बहुत सारी हो सकती हैं, ये अपनी मर्जी, यानी कि अपनी मर्जी तो नहीं कह सकते, यानी काफ़ी ज़्यादा और भी हैं, लेकिन बेसिकली अगर देखा जाए जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, जो बिल्कुल ईजी सी हैं, वो यही पांच हैं। इन पांच को याद रखो। एक है keto enol tautomerism, prototype, annular tautomerism, ring chain tautomerism, non carbonyl tautomerism. अगर आप नाम याद रखते हो ना, आपको डेफिनेशन, एग्जाम्पल्स वगैरह थोड़े बहुत जहन में आने शुरू हो जाएंगे। यही हमारे पास आज के लेक्चर में, इसका स्क्रीनशॉट लाजमी ले लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।